दोस्तो ओला S1 और ओला S1 प्रो के लिए मूव OS 3.0 का बिटा वर्जन रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू हो चुका है तो जिन ओला ओनर्स भाईयों को बिटा वर्जन टेस्टिंग के लिए रेजिस्ट्रेशन करना है तो रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसा है आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए यह बिटा वर्जन रेजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आप अपने PC से भी कर सकते हो और मोबाल स से भी कर सकते हो यह रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस हम अपने मोबाल पर ही करने वाले है चलिए शुरू करते हैं मोबाल स्क्रीन पर हमें क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और सर्ज बार में हमें moos.olaelectric.com को सर्च करना है इस पेज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहाँ पर क्लिक करके भी डारेक्ट इस पेज पर पहुंच सकते हो इसके बाद हम रेजिस्ट्रेशन पेज पर पहुंच जाएंगे यहाँ पर आपको एक ओप्शन देखने किया था यहाँ पर आपको आप टेस्टिंग के लिए कौन-कौन से फिचर लेना चाहोगे उसे टिक मार्क करने का आप्शन आएगा वैसे तो हम सभी फिचर के लिए इंट्रेस्टेड है इसलिए हम सभी फिचर को टिक मार्क करेंगे और नीचे I am not a robot पर टिक करके submit कर दें कि आपको वही mobile number एंटर करना है जो आपने ola purchase करते time register किया था क्योंकि आपके इसी mobile number से आपका scooter track किया जाएगा और आपके scooter पर इस software को push किया जाएगा और एक जरूरी बात ये moveOS 3.0 का एक beta version है याने कि ये एक testing version है तो इसलिए इसमें कुछ problems या कुछ bugs भी हो सकते हैं beta version users से feedback लेने के बाद इस version में जो bugs है या जो problems है उसे fix किया जाएगा और उसी के बाद इसका final version अपडेट के लिए दिया जाएगा तो दोस्तों ये एक छोटा सा अपडेट था मिलते हैं अगले वीडियो में जैहिन